वो लोग कुल-कुल इंसानों को जैसे बनने की कोशिज कर रहे हैं तब पिछली गात को मैंने उनको बहुत करीब से देखा मास्टर जी के बच्चे को जंगल की करफ ले जा रहे हैं तो दोस्तो आई-पेस प्रोडक्शन की एक बहुत बैतरिन फिल्म करेंपस रिलीज हो चुकी है जिसका ट्रेलर तो आप देखी चुके होंगे तो वीडियो खतम होने के बाद में नीचे डिस्क्रिप्शन में जाईएगा और वहाँ पर क्लिक करके पूरी करेंपस मुवी का जुरूर देखिएगा जो कि एक सचमुच में मास्टर पीस से कम नहीं है और आज हम देखने जा रहे हैं एक बहुत बहतरीन और डिस्ट्रॉबिंग मुवी जिसका नाम है I saw the devil तो मुवी की शुरूआत में हमें कार को सुनसान रास्ते पर जाता हुआ पाते हैं और फिर वो कार सलक के किनारे रुख जाती है चुकि उस गाड़ी का एक टैर पंचर हो गया था इस कार में एक लिल्गी थी जिसका नाम जो यू था और वो अपने फैंसे कीम को मदद के लिए कौल लगा रही थी जो यू जब अपने फैंसे से बात करी रही थी तब पीछे से एक स्कूल वेन आती है जिसमें से एक आदमी निकल कर जो यू के पास में आता है और पूछता है कि क्या वहाँ पर कोई प्रॉबलम है और वो बताती है कि गाड़ी का टायर पंचर हो गया है लेकिन उसने अपने फैंसे से बात करके टो करने वाले ट्रक को यहाँ पर बुला लिया है फिर जोंग उससे कहता है कि यहाँ पर बर्फ जादा पड़ रही है और शायद से ट्रक को आने में देर भी हो सकती है और इसलिए वो खुदी टायर को चेक करने लग जाता है जोयू का फोन अभी पे चालू था और उसका फैंसे यह कहता है कि जब उसने अल्डेडी टोइंग ट्रक को बुलाया है तो फिर भी यह आदमी मदद करने के लिए क्यों के रहा है और उससे कुछ करबड़ जरूर लग रही थी जोयू कुछ देर अपने फैंसे से बात करके फोन कार्ट देती है और फिर जोंग उससे कहता है कि उसके गाड़ी का टायर पूरे तरह से खराब हो चुका है जोयू उस आदमी को उसकी मदद के लिए थेंगू केकर यह बोलती है कि कुछी देर में टोइंग ट्रक यहां पर आ जाएगा जिसके बाद में वो आदमी उसे बड़ी अजीब तरह से देखकर अपनी वेन में बैठ जाता है लेकिन वो जाता नहीं है उसी वेन में ही बैठा रहता है जिसके बाद में जोयू को भी डाउट होता है कि कुछ गरबर जरूर है वो अपने कार स्टार्ट करने की कोशिश करी रही थी लेकिन सडनली जॉंग उसके पास आकर कार का शेशा तोड़ देता है और गाड़े में घुसकर जॉयू पर भी अटेक करके उसे गहल कर देता है जिसके बार में वो जॉयू को अपने साथ में ले जाता है जब जॉयू को होश आता है तो वो एक बड़ी अजीब जगह पर थी और जॉयू ने उसे बंदी बना कर रखा हुआ था यहाँ पर लाने के बार में ये आदमी पहले जॉयू का रेप करता है जिसके बार में जॉयू बहुत डर गई थी वो समझ गई थी कि ये आदमी अब उसे मारने वाला है और वो उसे बताती है कि वो प्रेगनेंट है और उसके पेट में एक बच्चा भी है और इसलिए वो उसे छोड़ दे लेकिन फिर भी जॉयू उस पर दया नहीं करता और उससे बहरेमी से मार डालता है फिर कुछ दिनों के बार में पुलिस को जॉयू की बोडी तुक्डो तुक्डो में मिलती है जिसे देखे कर उसके पिता रो पड़ते हैं और जॉयू के पिता खुद 30 सालों से डिटेक्टिव थे और उन्हें ये दुख था कि डिटेक्टिव होने के बाद भी वो अपनी बेटी के लिए कुछ भी नहीं कर पाए वे कीम से माफी मांगते हैं कि वो जॉयू को नहीं बचा पाया कीम जॉयू का फ्यान से था वो उसे बहुत प्यार करता था और वो अपने फ्यान से की मोच से बहुत तूट गया था और डिप्रेस्ट भी रहने लगा था वो चुप चुप करोता था लेकिन उसने कभी भी किसी को अपने आसू नहीं दिखाये थे फिर अब देखते हैं कि कीम ने अपनी नोकरी से दो हफ्तों की छुट्टी ली हुई है और कीम नेशनल इंटेलिजन्स एजेंसी का एक एजेंट था फिर एक दिन कीम से उसका फ्रेंड मिलता है और उससे एक कैपसूल देकर कहता है कि जिस किसी के पास भी एक कैपसूल होगा वो उससे हर वक्त ट्रेक कर सकता है और उसके आसपास की आडियो को भी सुन सकता है लेकिन अगर किसी को इस बारे में पता चल गया तो वो दोनों परिशानी में आ जाएंगे कीम उसके दोस्त को विश्वास दिलाता है कि किसी को कुछ नहीं पता चलेगा और वो वहाँ से चला जाता है फिर कीम के फादर इनलो यानि की जोयू के पीता कीम से जोयू के मडर के बारे में बात करते हैं और वो यह बताते हैं कि उसने इस केस से रिलेटेड चाल लोगों का पता लगया है और कीम उनके फोटोस लेकर वहाँ से निकल जाता है जिसके बार में कीम उन चार में से दू लोगों को बड़ी बहरे में से टॉर्चर करता है और कीम को पता लगता है कि उन में से किसी को भी कुछ नहीं पता अब कीम तीसरे आदमी के घर जाता है जहां पर उसे ये पता लगता है कि वो बहुत पहले ही अपना घर छोड़कर चला गया है और इस बारे में उसके घर वालों को कुछ भी नहीं पता फिर किम जब उसके घर से निकल रहा था तो वो उस तीसरे आदमी के बेटे को देखता है वो उससे उसके पिता के बार में पूछता है जिस पर वो छोटा बच्चा किम को एक लोकेशन देता है जब किम उस लोकेशन पर जाता है तो वहाँ पर देखता है कि उस जगह पर लड़कियों के कई सारी चीज़े पड़ी है किम वहाँ पर और भी चान बिन करता है और उसे एक गटर से जोयू की रिंग मिलती है जो कि उसने जोयू को दी थी और किम समझ जाता है कि ये जोयू के कातिल का ही घर है नेक्स्ट सिन में हम उसी किलर जोयू को देखते हैं जो की अपनी वेन में था और उस वेन में कई सारी लड़किया थी जिसे वो बड़ी अजीब नज़रों से देख रहा था और हम देखते हैं कि रात के समय उस इसकूल बस से एक लड़की मिसिंग थी जिसे जॉंग ने किड्नेप कर लिया था वो इस लड़की को अपने घर लेकर आता है और उसे सेक्शुली अब्यूस कर रहा था तबी कोई उसका नाम पुकरता है और जब जॉंग वहाँ पर देखने जाता है तो वहाँ पर कीम खड़ा वा था जॉंग कीम से कहता है कि वो शायद पुलिस ओफिसर होगा और फिर जॉंग कीम के उपर हसिय से अटेक करता है लेकिन कीम उससे बचकर जोंग को बुरी तरह से पीटता है दोनों में बहुत भेंकर लड़ा होती है और कीम उसके मुँ को प्लास्टिक बेक से लपेट कर उसका दम घोट रहा था और जब जोंग मननी वाला था तब कीम उससे छोड़ देता है कीम एक बड़े से पत्थर से उसका सर कुचलना चाता था लेकिन अगेन वो ऐसा नहीं करता और महीं पर रुख जाता है जोंग बेसूत पड़ा हुआ था और कीम उसके मुँ में वो कैपसुट डाल देता है जिसके बारे में जोंग को नहीं पता लगता और कीम उस लड़की की जान बचाता है जिससे जोंग यहां पर लाया हुआ था फिर कुछ घंटों के बाद में जब जोंग को होश आता है तो देखता है कि कीम यहां से जा चुका है और उसके पास में एक लिफाफ़ पड़ा हुआ था जिसमें कुछ पेसे थे जिसे देखकर जोंग को लगता है कि कीम शायद एक साइको आफिसर था फिर पेसे लेकर जोंग वहां से निकल जाता है और एक कार से लिफ्ट लेता है जिसमें की दो आदमी थे लेकिन उससे नहीं पता था कि कीम उसकी हर चीज़ को ट्रेक कर रहा था चुकि उसके पेट में वो ट्रेकिंग वाला कैपसूल था अब कार में आगे जाने के बाद जोंग कार में बेठा हुए दो लोगों को भी मान देता है और जब वो कार की डिक्की खोल रहा था तो देखता है कि उस कार की डिक्की में भी पहले से ही एक लाश मुझूद है मतलब कि कार में बेटे हुए दोनों लोग भी उसी की तरह क्रिमिनल थे जोंग इन तीनों के डेट बोड़ी को यही पर छोड़ कर खुद कार लेकर निकल जाता है जोंग इनजर था और कुछ दूर जाने के बाद में वो डॉक्टर के पास में जाता है ड्रिसिंग करवाने के लिए जहाँ पर उसकी नजर एक नर्स पर पढ़ती है जब नर्स एक खाली कमरे में जाती है तो महाँ पर जोंग पहले से ही खड़ा हुआ था जिसे देखे कर नर्स डर जाती है जोंग नर्स को डरा कर उससे कहता है कि कल रात को वो एक लड़की के साथ में था और उसका साथ में मोज मस्ती करने वाला था लेकिन एक आदमी ने आकर उसका प्लान चोपट कर दिया और अब वो उस नर्स के साथ में उसके आदे अदूर एक काम को पूरा करेगा नर्स जौंग को उसे छोड़ने को कहती है लेकिन हो साइको था और वो एक इनसान के रूप में एक जानवर था जब जौंग उस नर्स को भी सेक्श्वली अब्यूस कर रहा था तो पीछे से कीम वहाँ पर आ जाता है और वो जौंग को फिर से खूब पिटता है नर्स मुका देखकर माँ से भागने की कोशिश कर रही थी लेकिन कीम उसे रुकने का कहकर जौंग को तड़पता हुए देखने को कहता है और जौंग को कहता है कि ये तो बस चुरुआ थे और ये इतने जल्दी नहीं खतम होने वाला है और फिर किम जौंग के पेर में चाको गुसा कर उसे तड़पता है और जौंग दर्द के मारे बहुत जोर जोर से चिला रहा था फिर अगले सीन में हम देखते हैं कि जौंग ऐक कारस बाहर निकलता है और उसके पेर की हलत बहुत जदा खरापती और उसका हाथ भी तूटावा था वो ठीक से चल भी नहीं पा रहा था और तो और उसे ये तक नहीं पता था कि कीम उसके साथ में ये सब क्यूं कर रहा है उसे नहीं पता था कि कीम उस तक हर बार कैसे पहुच रहा है जॉंग ट्रेकर को ढूंडने के लिए अपने कपड़े और कार को चेक करता है लेकिन उसे उसमें कुछ नहीं मिलता और फिर जोंग दूसरी कार को रुकता है क्योंकि उसे ऐसा लग रहा था कि कार में ट्रेकर लगा हुआ है इदर किम को उसके फादर इन लोग का कॉल आता है वो उसे कहते हैं कि जोंग को टॉर्चर करना बंद कर दे उसे उसकी गलती की सजा मिल गई है और अब पुलिस उसे निपट लेगी लेकिन किम नहीं रुकना चाता था यहाँ पर जोंग एक रिस्ट्रेंट में जाकर अपने दोस्तों से मिलता है जिन में से एक लड़की थी और एक लड़का वो दोनों भी जोंग की ही तरह साइको थे जोंग उन दोनों को अपनी कहानी बताता है कि किसे एक आदमी उसे बार बार टॉर्चर कर रहा है और हर बार उसे छोड़ देता है जोंग का फ्रेंड उससे कहता है कि वो बस उसे डाराना चाता है और शायद इससा हो सकता है कि वो उसके द्वारा मारे गए लोगों का कोई परिवर वाला हो जोंग अपने घर पे जाकर सोचता है कि किम कौन हो सकता है तो अब उसे किम के हाथ की रिंग याद आती है और वो समझ जाता है कि किम उसे इतना टॉर्चर क्यों कर रहा है और जिस घर में जॉंग और उसके दोस्त रुके होगे थे वहां के ओनर को जॉंग के फ्रेंड ने कैप्चर कर लिया था और उसकी बेटी को भी पकड़ कर वो लेकर आता है और वो से मानने ही वाला था लेकिन किम वहां पर पहुच जाता है जॉंग का फ्रेंड ये देख कर चोक जाता है कि किम बिना शोर मचाए यहां तक कैसे आ गया जिसके जवाब में किम कुछ नहीं कहता और उसे खूब पीटता है वहां पर जॉंग बेपहुच गया था लेकिन वो भी किम का कुछ नहीं बिगाड़ पाता किम उन सभी को इतना बुरी तरह से पीटता है कि वो फिर कभी किसी को नहीं मार पाएंगे किम ने सभी को इतना ज़्यादा टॉर्चर किया था कि वो बस मरे नहीं थे फिर अगले दिन इस घर में पुलिस आती है लेकिन जॉंग यहाँ पर नहीं था उससा कीम दूसरों हस्पिटल में ले गया था कीम भी इंजर्ट था और उसका दोस्त उससे कहता है कि वो जॉंग को छोड़ दे लेकिन कीम नहीं मानता और वो उससे कहता है कि उससे जुर्म के सजा मिलना अभी बाकी है फिर कीम का फ्रेंड कहता है कि वो कैपसूल तब तक काम करता रहेगा जब तक कि वो उसके पेट से बाहर ना निकल जाए फिर कीम जॉंग को देखता है जो कि बेसुत पड़ावा था लेकिन जोंग ब्योंश नहीं था वो बस ब्योंश होने का नाटक कर रहा था वो उन दोनों के सारी बाते सुन लेता है और उसे ये भी पता लग जाता है कि कीम उसकी लोकेशन हर बार केसे पता लगा लेता है और हम देखते हैं कि एक बार फिर कीम जोंग को उठा कर एक सुनसान जगर पर फेक देता है ताकि वो फिर से क्राइम करे और वो उसे एक बार फिर से सबक सिखा सके लेकिन इस बर जोंग को सब पता लग गया था कि किम कौन है वो से टॉर्चर क्यों कर रहा है और उसने उसके बाड़ी में ट्रांस्मीटर लगाया हुआ है किम उसके सारी बाते सुन सकता था और फिर जोंग कहता है कि उसे पता है कि किम ने उसके अंदर ट्रांस्मीटर लगाया हुआ है और उसने ऐसा गेम अपने पुरी लाइफ में कभी नहीं खेला है उसे ये भी पता लग गया है कि वो जों यू की मौत का बदला ले रहा है लेकिन अब खेल में उर जादा मज़ा आएगा उसे ये भी पता है कि जों यू का घर कुन सा है और किम को अफसोस होने वाला है क्योंकि उसके पास इतने सारे मुके थे जौंग को मानने के लिए फिर भी उसने उसे नहीं मारा और जिन्दा छोड़ दिया जौंग कीम के दिल को छोट पोचाने के लिए उससे कहता है कि जब वो उसके फ्यांसे को मार रहा था तो उसने उससे एक बात कही थी कि वो पेगनेंट है जिसके बारे में शायद उसने कीम को भी नहीं बताया था जौंग यू ने उससे जिन्दा छोड़ने की मिन्नते मागी लेकिन उसने उससे नहीं छोड़ा और फिर जौंग एक मेडिकल स्टोर में जाकर खुप सारी लूज मोशन की दवया खा लेता है जिससे की उसे लूज मोशन होता है और वो उस कैपसूल को दूसरे आदमी में डाल देता है अब कीम को ये नहीं पता था कि जौंग आकिर कहा है इसलिए वो उसके फ्रेंड से जौंग के बारे में पूछता है और वो बताता है कि जौंग बहुत एक खतरनाक साही को है कीम ने उसे जितना टॉर्चर किया है वो उससे कई ज़्यादा उसकी फ्यांसे की फैमिली को टॉर्चर करेगा वो उन सबी को भी मार देगा वो ऐसा करने के बाद में कीम ने उससे पकड़ा तो उसका उससे कोई फैमिली तक पहुँच गया तो वो उन्हें तलपा तलपा कर मारेगा और इसलिए किम जौंग के पहुँचने से पहले उसके फैयांसे के घर निकल जाता है लेकिन जौंग पहले ही पहुँच चुका था जोयू के फादर को मार मार कर बुरी तरह से गैल कर दिया था और उसने जोयू की बेहन को भी मार दिया था जिसके बारे में जानकर किम को भी बड़ा अफसोस होने लगा था कि शायद उसने उसे पहले मार दिया हुता तो आज ये दिन नहीं आता और अब जौंग पुलिस के आगे सरेंडर करने वाला था ताकि किम उसे कभी नहीं पकड़ सके और वो जल्दी सब पुलिस को कॉल करके अपनी लोकेशन बता देता है ताकि पुलिस उसे यहाँ से ले जाए और वो किम के हाथ कभी न आए और इस गेम में वो किम को हरा दे जोंग बाहर खड़ावा पुलिस के इंतजार कर रहा था और पुलिस भी उसे पकड़ने के लिए उसकी और आ रही थी लेकिन पुलिस के पकड़ने से पहले ही किम वहाँ पहुच जाता है और जोंग को कार में डाल कर उसे उसी जगह लेकर आता है जहाँ पर जोंग ने उसके फ्यांसे को मारा था किम जोंग को उसी जगह पर बांदता है जहाँ पर वो सबी लड़कियों को लाकर मारा करता था और अब किम उसे लगाता टोर्चर कर रहा था जोंग उसे उसको मारने की भीक मांग रहा था लेकिन कीम अभी भी उससे यही कह रहा था कि वो उसे इतने जल्दी नहीं मरने देगा वो उसे तब तक कड़ पाएगा जब तक उसकी जिन्दगी में सबसे जादा दर्द मैसूस नहीं होगा वो उसे तब मारेगा जब उसकी जिन्देगी में उससे सबसे ज़्यादा दुख मैसूस होगा जब उसकी आखों में आसू आएंगे और वही उसका बदला होगा ज़ोंग अभी भी मौत की भीख मांग रहा था और कह रहा था कि उसमें ओर दर्ध सेने की ताकत नहीं बची हुई है और अब कीम उससे कहता है कि जॉंग ने कई लड़कियों से यही सुना होगा कि वो उन्हें छोड़ दे और अब उसे ये दर्द खुद मेसूस करना होगा लेकिन जॉंग ये सुनकर हसना लगा था वो कहता है कि उसके अंदर कोई डर नहीं है और नहीं उसे किसी चीज़ का दुख होगा फिर हम देखते हैं कि किम उसे महीं पर बान देता है और उसके मूँ में एक रस्टी डालता है और अगर जोंग उसके मुँ में फसी हुई रस्टी को छोड़ेगा तो उपर लटकी हुई ब्लेड नीचे गिरेगी और उसके गरदन वही पर कड़ जाएगी और अगर किसी ने दर्वाजा भी खोला तो भी रस्टी खिच जाएगी और फिर से ब्लेड की रस्टी खिचेगी और जोंग की गरदन कर जाएगी जिसके बार में सब पुछ सेट करके किम वहाँ से चला जाता है फिर पीछे से एक टेक्सी आती है जिसमें जोंग की फेमली और उसका बच्चा था और वो उसी घर में एंटर हो रहे थे जहां पर अंदर जोंग ये कह रहा था कि वो किसी से नहीं डरता किम ने ट्रांस्मीटर खुद अपने पास में रखावा था और जोंग के पास में स्पिकर छोड़ दिया था ताकि जोंग कीम की आवाद सुन सके किम कहता है कि जोंग की फेमली और बच्चा दरवाजे के भार खड़े हैं उन्हें पता है कि जौंग अंदर है और अगर वो अंदर आएं तो रस्सी खिचेगी और जौंग मर जाएगा और अगर जौंग ने रस्सी छोड़ दी तो ब्लेड उपर से आकर उसकी गरदन काड़ देगी और बस इसी पल जौंग को अपनी मौत का डर लग रहा था वो भी बच्चे के हाथो उसने कई लोगों को मारा था और अब उसकी खुद की ऐसी हाला थे वो जोर से चिला कर कहना चाता था कि दर्वाजा ना खोले लेकिन अगर वो रस्सी छोड़ देता तो भी मारा जाता और जैसे ही जौंग के फैमिली दर्वाजा खुलती है जौंग के बदला तो ले लिया लेकिन उसने सब कुछ खो दिया इस मूवी का टाइटल है I Saw The Devil और इस मूवी में कई लड़कियों ने जौंग की आँखों में डेविल को देखा और जौंग ने कीम को डेविल का रूप में देखा और यही इस मूवी की स्टोरी थी दोस्तों I hope ये व बड़ा वाला थैंक यू क्योंकि आप हैं तो हम हैं लव यू ओल सी यू इन दे नेक्स्ट वीडियो